गुड मॉर्निंग बच्चों। आइए हम अपने तीसरे और आखिरी स्टेंजा के अर्थ को जानते हैं। सबसे पहले इसे पढ़ते हैं, ठीक है? होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। आइए सबसे पहले इसके कठिन शब्द देखते हैं। सीमाहीन सीमाहीन का मतलब है जिसका कोई अंत ना हो। क्षितिज का मतलब है आकाश का वो हिस्सा जहाँ पर धरती से वह मिलता हुआ नज़र आता है। होड़ा होड़ी माने प्रतिस्पर्धा मतलब कंपटीशन। मिलन मतलब मिल गया। तनती सांसों की डोरी अर्थात मर जाना या प्राणों का निकल जाना। नीड़ का मतलब होता है घोंसला, आश्रय का मतलब होता है सहारा या उसका ठिकाना जहाँ वो रहता है। छिन्न भिन्न का मतलब है नष्ट कर देना और आकुल मतलब व्याकुल, बेचैन हो जाना। विघ्न का मतलब होता है रुकावट का आ जाना, ठीक है, किसी बाधा का आ जाना। अब देखिए, देखते हैं इनकी प्रसंग आपको पता ही है, संदर्भ प्रसंग की शिव मंगल सिंह सुमन जी के द्वारा रचित यह कविता हम पंक्षी उन्मुक्त गगन से ये पंक्तियाँ ली गई हैं और इन पंक्तियों में पक्षी आज़ाद रहने की इच्छा व्यक्त कर रहे हैं। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी। इन पंक्तियों में पक्षी कह रहे हैं कि अगर वे आज़ाद होते तो उड़ते उड़ते आकाश की सीमा ढूँढने निकल जाते। अपने पंखों को फड़फड़ाते हुए वो आकाश की सीमा ढूँढने निकल जाते, ठीक है? या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। और अपने इस प्रयास को करते हुए या तो वो क्षितिज के आखिरी छोर तक ही पहुँच जाते या फिर वो अपने प्राणों का त्याग कर देते, ठीक है? पक्षियों द्वारा व्यक्त उनकी इस इच्छा से क्या पता चल रहा है कि उन्हें अपनी आज़ादी से कितना प्रेम है, ठीक? नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो। वो पुनः कह रहे हैं कि चाहे हमें घोंसला मत दो या हमारा जो घोंसला बना हुआ है टहनी पर, हमारा जो सहारा, हमारा जो ठिकाना है उसे चाहे नष्ट कर दो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। लेकिन अगर ईश्वर ने हमें पंख दिए हैं तो हमारे उड़ने के अधिकार को हमसे मत छीनो, हमें पिंजड़े में बंद करके उड़ने की इच्छा को मत मारो, उन्हें आज़ाद रहकर अंतहीन आकाश में उड़ने दिया जाए, ऐसी अपनी इच्छा पक्षी व्यक्त कर रहे हैं, ठीक है। वो कह रहे हैं, एक बार और इसको देखिए कि पक्षी कह रहे हैं कि अगर वे आज़ाद होते तो उड़ते उड़ते आकाश की सीमा ढूँढने निकल जाते। अपने इस प्रयास को करते हुए या तो वो क्षितिज के आखिरी छोर तक पहुँच जाते और या फिर अपने प्राणों का त्याग ही कर देते। पक्षियों द्वारा व्यक्त उनकी इस इच्छा से ये पता चलता है कि उन्हें अपनी आज़ादी से बहुत अधिक लगाव है या प्रेम है। पक्षी पुनः यह आग्रह करते हैं कि भले ही कोई उनसे उनका घोंसला छीन ले या टहनी पर जो उनका सहारा है, ठिकाना है, उसे नष्ट कर दे, लेकिन जब ईश्वर ने उन्हें पंख दिए हैं तो उनके उड़ने के अधिकार को उनसे न छीना जाए, उन्हें पिंजड़े में बंद करके उनकी उड़ने की इच्छा को ना मारा जाए। उन्हें आजाद रहकर अंतहीन अर्थात जिसका कोई अंत नहीं ऐसे आकाश में उड़ने दिया जाए, ठीक है? तो ये रहा आपके इस अंतिम स्टेंजा की भी व्याख्या ये रही। इन तीनों की व्याख्या को आप अच्छे से दोहराइए और इसके बाद के वीडियो के द्वारा मैं आपको प्रश्नों के उत्तर समझाऊँगी, जिसे सुनकर, समझकर आपको अपनी नोटबुक पर लिखना होगा। लाल कलर की आपकी नोटबुक है, मैंने बताया था, उसको अब तक आपने कवर कर लिया होगा, नेम फिल कर दिए होंगे और पेज नंबर फिल कर दीजिएगा बेटा। डेट आप जैसे जैसे चैप्टर लिखते जाएँगे उसमें डेट डालते जाइएगा और उसके अकॉर्डिंग आप अपना इंडेक्स फिल करते जाइएगा, ठीक है? ओके बेटा, अब हम मिलते हैं अगले वीडियो के साथ और उस वीडियो में मैं आपके सारे प्रश्नों प्रश्नों के उत्तर बोलूँगी, उसे ध्यान से सुनिएगा और समझकर अपनी उत्तर पुस्तिका पर लिखिएगा, ठीक है?